नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस Podcast में बात करेंगे कि आरक्षण खत्म करने की बात कौन करेगा। तो आइए सुनते हैं आज के इस Podcast को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें ताकि आप रोज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण Podcast सुन सकें। दलित और पिछड़े युवाओं के उत्थान के लिए लाया गया आरक्षण अब सत्ता में पहुंचने का माध्यम बनता जा रहा है। अलग अलग राज्य में राजनीतिक दल जहां आरक्षण को अपने हिसाब से अदल बदल रहे हैं, वहीं प्राइवेट सेक्टर में भी आरक्षण लागू करने की कोशिश हो रही है। कुछ राज्यों ने अपने यहाँ यह आरक्षण लागू किया, पर वहां के हाईकोर्ट ने उसे अवैध बताते हुए रोक लगा दी, पर यह कोशिश जगह जगह जारी है। सर्वोच्च न्यायालय की सात न्यायाधीश की संविधान पीठ ने आरक्षण में क्रीमीलेयर लागू करने की बात की तो विपक्ष ने राजनीतिक लाभ उठाने के लिए इसका विरोध शुरू कर दिया। हालांकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आश्वस्त कर चुके हैं कि आरक्षण में क्रीमीलेयर लागू नहीं होगा, इसके बावजूद आरक्षण समर्थक राजनीतिक दलों ने इसके विरुद्ध आंदोलनरत हैं। अभी भी वे भारत बंद का आह्वान कर चुके हैं। इससे पहले कर्नाटक में प्राइवेट नौकरी में स्थानीय लोगों के लिए शत प्रतिशत आरक्षण को लागू करने पर खड़ा हो गया था। हालांकि प्रदेश कैबिनेट में पास किया गया ये कानून विरोध को देखते हुए ठंडे बस्ते में डाल दिया गया, पर खत्म नहीं किया गया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि अगली कैबिनेट की बैठक में इस पर फिर से विचार किया जाएगा। हाल के लोकसभा चुनाव के अंतिम चरण के आते आते प्रचार आरक्षण पर आकर सिमट गया। भाजपा नेता अपने भाषणों में दावा करते रहे कि हम देश में मुस्लिम आरक्षण लागू नहीं होने देंगे। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी सभाओं में मुस्लिम आरक्षण पर चिंता जाहिर करते दिखे। उन्होंने कहा था कि सत्ता में आते ही इंडिया गठबंधन दलित और पिछड़ों को आरक्षण काटकर मुस्लिमों को दे देगा, वे देश का विभाजन करवा देंगे। इस पर कुछ बड़े नेता ने चुप्पी साधी रखी, किंतु समाजवादी पार्टी के सांसद एस टी हसन ने एक बयान में कहा था कि इंडिया गठबंधन के सत्ता में आते ही संविधान में संशोधन कर मुस्लिमों को सरकारी सेवाओं में आरक्षण दिया जाएगा। देश को आजाद हुए पचहत्तर से ज्यादा साल हो चुके हैं। आजादी के बाद दलित समाज को विकास की धारा में शामिल करने के लिए 10 साल के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई थी। आज ये आरक्षण राजनेताओं को सत्ता में पहुंचने का माध्यम नजर आने लगा है और वे इसे बढ़ाने की बात कर रहे हैं, खत्म करने की नहीं। किसी को यह सोचने की फुर्सत नहीं है कि आरक्षण की मार से बचने के लिए देश के प्रतिभाशाली युवा आज विदेशों में जाकर शिक्षा ले रहे हैं। शिक्षा पूरी कर वहीं नौकरी या व्यवसाय कर चुने गए देश के विकास में योगदान कर रहे हैं। भारत के बाहर जाकर बसी भारत की मेधा से प्रभावित होते देश के विकास पर किसी को सोचने का समय नहीं है। प्राइवेट सेक्टर की नौकरी में आरक्षण को लेकर कर्नाटक सरकार ने यू टर्न ले लिया है। सरकार ने पहले सी और डी कैटेगरी में प्राइवेट नौकरियों में स्थानीय लोगों को आरक्षण देने की बात कही थी। फिलहाल आरक्षण के उस फैसले पर रोक लगा दी गई है। कैबिनेट ने फैसला स्थगित कर दिया है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने प्राइवेट सेक्टर में कन्नड़ लोगों को सौ फीसदी आरक्षण देने के लिए लेकर सोशल मीडिया पर एक पोस्ट की थी। इस पोस्ट में उन्होंने कहा था कि हम कन्नड़ समर्थक सरकार हैं। सरकार के इस फैसले का चौतरफा विरोध होने पर इस पर रोक लगा दी गई। सरकार का कहना है कि इस बिल पर वह पुनर्विचार करेगी। देश में यह पहला ऐसा मामला नहीं है। कर्नाटक से पहले प्राइवेट सेक्टर में स्थानीय लोगों को आरक्षण देने के लिए आंध्र प्रदेश और हरियाणा में कोशिश की गई थी। वहीं मध्य प्रदेश में भी सरकार ने ऐसा ही कहा था, लेकिन यह कोशिश रंग नहीं ला पाई। 2019 में आंध्र प्रदेश में पहली बार ऐसा कोई कानून बना था जहां पिछहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को प्राइवेट नौकरियों में आरक्षण देने की बात कही गई थी, पर हाईकोर्ट ने इसे असंवैधानिक बताते हुए रद्द कर दिया था। फिलहाल ये मामला सुप्रीम कोर्ट में है। महाराष्ट्र में 2019 में शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी के गठबंधन की सरकार बनने के बाद प्राइवेट नौकरियों में स्थानीय को 80 प्रतिशत नौकरी देने का प्रस्ताव लाया गया था। सरकार इसे विधानसभा में भी लाना चाहती थी, लेकिन इसे लाया नहीं गया। कर्नाटक में कई बार प्राइवेट जॉब में कन्नड़ों के लिए आरक्षण तय करने की कोशिश हो चुकी है। सिद्धारमैया सरकार में यह तीसरी बार है जब ऐसी कोशिश हो रही है। इससे पहले वर्ष 2014 और 2017 में भी सरकार कोशिश कर चुकी है। वहीं अक्टूबर 2020 में येदियुरप्पा की अगुवाई में बीजेपी सरकार ने प्राइवेट नौकरियों में ग्रुप सी और डी में पिछहत्तर प्रतिशत आरक्षण स्थानीयों को देने का ऐलान किया था। हालांकि ये लागू नहीं हो सका था। हरियाणा में 2020 में तब की मनोहर लाल खट्टर की सरकार ने प्राइवेट नौकरियों में स्थानीयों को पिछहत्तर प्रतिशत आरक्षण देने के लिए कानून पास किया था। हाईकोर्ट ने पिछले साल नवंबर में इस कानून को रद्द कर दिया। झारखंड में भी दिसंबर 2023 में हेमंत सोरेन की सरकार ने सरकारी नौकरियों की ग्रुप तीन और चार में स्थानीयों को सौ प्रतिशत आरक्षण देने के मकसद से बिल पास किया था। ये बिल विधानसभा में पास हो गया था, लेकिन गवर्नर ने इसे लौटा दिया था। आज के हालात का निष्कर्ष ये है कि प्रत्येक दल आरक्षण की सीढ़ी से सत्ता में पहुंचने का प्रयास करने में लगा हुआ है। उसे वास्ता नहीं है कि आरक्षण की जद में आने वाली प्रतिभाएं इसे लेकर क्या सोचती हैं। 2012 में केंद्र सरकार प्रमोशन में आरक्षण बिल ला चुकी है। संसद में बिल रखे जाने के दौरान एक सांसद द्वारा मंत्री से छीनकर बिल की प्रति फाड़ दिए जाने के कारण ये अटक गया, नहीं तो प्रमोशन में भी आरक्षण लागू हो चुका होता। अब क्रीमीलेयर तय करने के बारे में सर्वोच्च न्यायालय की संविधान पीठ के आदेश को वे ही ठेंगा दिखाने को तैयार हैं जो अब तक इससे लाभ लेते रहे हैं। आरक्षण का लाभ उठा चुके उच्च स्थिति में पहुंचने वाले ही विकास की धारा से वंचित अपनी जाति वालों के लिए आरक्षण का लाभ छोड़ने को तैयार नहीं है। आज हालत यह है कि सर्वोच्च न्यायालय की संविधान पीठ आदेश करे या कोई अन्य मांग हो, आरक्षण को कम करने को कोई राजनीतिक दल छोड़ने को तैयार नहीं है। कोई इसके खत्म करने की बात नहीं कर रहा, सभी इसे बढ़ाने की बात कर रहे हैं। आरक्षण के दायरे से बाहर की जातियां और उसे युवा ये सब देख रहे हैं। अभी हाल ही में यूपीएससी में लेटरल एंट्री को लेकर हुए बवाल ने बाद सरकार ने 45 पदों पर लेटरल एंट्री का प्रस्ताव वापस लेना पड़ा था। विपक्ष का कहना था कि सरकार आरक्षण खत्म करने की कोशिश कर रही है। विपक्ष आरोप लगा रहा है कि सरकार अपनी छवि बचाने को बार-बार पीछे हटती जा रही है। ऐसे में आरक्षण से बाहर रह रही युवा पीढ़ी के भविष्य की किसी को चिंता नहीं है। आरक्षण समर्थक कोई नेता और राजनीतिक दल ये नहीं सोच रहा है कि ये आरक्षण से बाहर रहे युवा और उनके बारे में क्या विचार है और क्या सोच बना रहे हैं। आज के लिए इतना ही। अगले Podcast में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहे Prabhasakshi के साथ।